नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सब? आइए भगवान जी का आशीर्वाद लेते हैं और शुरू करते हैं। कुछ ना कुछ चेंज मैं कर ही रही हूँ मेरे गार्डन में और आई थिंक ऐसी ही होती है गार्डनिंग, कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए। तो ये कुछ कोलियस की मैंने प्रूनिंग करी थी, ऊपर से वो काफ़ी लेगी हो रहा था तो उसकी कटिंग मैंने ली है। और ये एक बॉटल का टुकड़ा मेरे पास बचा था, इसमें मैंने मिट्टी जस्ट भरी थी, एक दूसरे प्लांट को खाली कर रही थी तो मिट्टी बची थी तो मैंने इसमें डाल दी थी। तो इसके अंदर मैं ये कटिंग्स लगा रही हूँ। मेरा पिछला एक्सपीरियंस अच्छा नहीं है, मतलब कटिंग <laughs> शुरू हो जाती है फिर ख़राब हो जाती है। तो कोलियस के साथ में भी ऐसा ही हुआ था, बट फिर भी मैं कोशिश कर रही हूँ इसमें जितना हो सके एक या दो नोट पॉइंट अंदर चले जाएं, इतना मैं कोशिश कर रही हूँ। मोस्टली मैंने ज़्यादातर लीव्स है ना हटा दी है बड़ी-बड़ी, पर फिर भी कुछ लीव्स हैं अभी भी, क्योंकि सारी लीव्स मुझसे हटाई नहीं गई। इतनी सुंदर इसकी पत्तियाँ हैं एक तो, और मुझे बहुत ही प्यारा लगता है ये पौधा। और एकदम फूल नहीं भी होने से भी इसकी वजह से मेरे गार्डन में कलर बना ही रहता है। तो ये देखिए मैं इसमें अच्छे से लगा दिया है और फिर इसको लग रख दिया है मैंने एक ऐसे शेडी लोकेशन में, इधर धूप नहीं आएगी और कुछ दिन में ये कटिंग्स होपफुली ग्रो हो जानी चाहिए। बट अब की बार मैं इसको छेड़ूंगी नहीं, मैं बहुत इम्पेशेंट होती हूँ और छेड़ती हूँ। और ये देखिए मैंने प्याज के छिलके रखे थे पानी में, आज मैं वो डालूँगी। पानी देना है पौधों में, तो इस वजह से मैं चाह रही थी कि आज उसमें प्याज का पानी मैं मिला के डालूँ, प्याज के छिलकों का पानी, तो वही मैं कर रही हूँ। इसके अंदर अच्छे से डालने की कोशिश कर रही हूँ। कम से कम एक ये छोटी सी बाल्टी है, इसमें एक ढक्कन के करीब मैंने दिया है। ये ऑलरेडी डाइल्यूटेड है, जो मेरे पास रखा हुआ था बना हुआ, उससे मैं पानी थोड़ा सा मिला के ही करा है। और फिर मैं बढ़ चली हूँ। देखो मेरे प्यारे छेदुरा मिल गए हैं, ये कहीं खो गए थे पर अब वापस मिल गए हैं। इससे पानी देने में मुझे बहुत मज़ा आता है और पानी के ज़्यादा फोर्स से भी नहीं आता पौधों में। मुझे काफ़ी मिट्टी उखड़ जाएगी या कुछ पौधों को हार्म होगा ऐसा डर भी नहीं रहता है। तो हर जगह कोने-कोने में मैं यही पानी दे रही हूँ। मोस्टली तो फ्लावरिंग प्लांट्स है, पर जो नहीं है उनको उनको भी थोड़ा बहुत फास्फोरस तो मिलना ही चाहिए, है ना। तो यही सोच के मैं पानी दे रही हूँ, ढूंढ ढूंढ के ढूंढ ढूंढ के दे रही हूँ। और ये देखो एक नई चीज़ दिखाती हूँ आपको। ये देखो, ये जो डायंथस का पौधा है एकदम सूख गया था और इसमें छोटी छोटी सी ऊपर बर्ड्स आ रही है। मेरी खुशी का ठिकाना नहीं था। ये देखो दूसरा प्लांट भी है, ये भी कैसे सूखा सूखा हो रहा था। और अब ये देखो भगवान जी की कृपा है और आप सब लोगों की गुड विशेज़ है। इतने अच्छे अच्छे आप लोग मेरे को कमेंट देते हो, इतने टिप्स देते हो कमेंट्स में, मुझे बहुत ही हेल्पफुल होती है, इतना अच्छा लगता है। और ये पौधे हैं, इसकी हालत थोड़ी ख़राब है। जो पीछे आपको फॉल्स हेदर का पौधा लग रहा है, सूख गया है, पर उसमें छोटी छोटी सी एकदम माइन्यूट माइन्यूट सी ग्रोथ आ रही है। पता नहीं अब उसको मैं ग्रो कैसे और बढ़ाऊँ तेज़ी से, पर मैं फिर भी शांति से कर रही हूँ। ज़्यादा कुछ करा तो फिर पौधे कहीं ख़राब ना हो जाए। जो चल रहे हैं वो चलने दो, जो नहीं चल रहे हैं उनको देखेंगे आगे। और ये जो एग्लोनिमा है, इसमें आ रहा है फूल, तो मुझे कट करना है, पर वो इतने लेवल पे ही नहीं आ रहा, अंदर ही खिल रहा है, तो उसको कुछ तो और मुझे करना पड़ेगा। और ये देखो, ये बाल्टी, एक बाल्टी मैंने दे दिया है, ये आई थिंक फाइव लीटर की बाल्टी है, तो जितनी बार मैं इसको भर रही हूँ उतनी बार उसमें ये प्याज का पानी दे रही हूँ। पर अब मुझे लगता है और देने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि काफ़ी पौधों में अभी भी आ, पानी है, मिट्टी गीली है, तो ओवर वाटरिंग मैं बिल्कुल भी नहीं करना चाहती हूँ, बट स्टिल कर रहे हैं। तो ये मैं आज टॉनिक वाटर दे रही हूँ मेरे पौधों को। ये देखो सदाबहार की कटिंग्स, मुझे ऐसा लगता है चल जाएंगी, बाकी तो जो होना है वो ही होगा। खैर आगे बढ़ते हैं। देखो धीरे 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 करके सब पौधों में दे रही हूँ। जिन पौधों में <clears throat> मिट्टी गीली है उसमें बहुत हल्का सा दे रही हूँ, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि थोड़ा सा प्याज का पानी, प्याज के छिलकों का पानी उसमें चला जाए। और ये देखो, ये हॉलीहॉक का पौधा मैंने बिना कलर सेलेक्ट करे ऐसे ही मंगाया था, और इसमें इतना प्यारा कलर आ रहा है ना, वाइट एंड पर्पल, ऐसे बहुत सुंदर लग रहा है। इसको देख के मैं इतना खुश हो गई हूँ। मैंने इसके ऊपर एक शॉर्ट डाला था, आई थिंक आप लोग को पसंद आया होगा, ज़रूर देखिएगा कैसा लगा आपको, बताइएगा मुझे कमेंट में। और ये आज हम लगे हुए हैं पौधों को फर्टिलाइज़र, तो खैर मैंने वर्मी कंपोस्ट वगैरह कुछ अभी तक डाला नहीं है, पर मैंने सोचा इस लिक्विड फर्टिलाइज़र से शुरू करते हैं। खाद मुझे दे देनी चाहिए, मेरा ये मंथ में खाद दे देने का टारगेट है। अब पता नहीं मैं कब तक दे पाऊँगी, वो भी कुछ समझ नहीं आता है। और ये लगे हुए हैं हम धीरे धीरे देख, साथ साथ देखते जा रही हूँ कि इस पौधे को क्या ज़रूरत है, तो वो फिर मैं आगे करूँगी धीरे धीरे। आज जैसे मैंने कोलियस की कटिंग्स लगाई, ऐसे ही मैं कुछ ना कुछ ढूंढ रही हूँ और कुछ तो मुझे दिख गया है, तो दिखाती हूँ आपको। देखो ये हिलाने डुलाने में एक और कोलियस का प्लांट है, उसकी एक छोटी सी स्टेम टूट गई है। अब इसको मैं अलग से लगाना चाहती हूँ, क्योंकि जो दूसरी मैंने बास्केट बनाई उसका कलर और पैटर्न और इसका थोड़ा सा अलग है, तो इसको मैं सोच रही हूँ ये सिंगोनियम के साथ में लगा देती हूँ। बट इसकी मिट्टी हो रही है हार्ड। मैं कितना मतलब मैंने पौधों को बिल्कुल ही ध्यान नहीं दे रही हूँ। अब मैंने इसे अपने ऊपर बैन लगाया, बहुत इच्छा होती है नए पौधे ख़रीदूँ, पर मैंने कहा नहीं, पहले इन पौधों को ठीक करेंगे फिर नए ख़रीदेंगे।
तो खैर आगे चलते हैं। इसको मैंने करा बट इसकी मिट्टी मुझे लगी नहीं इसके अंदर, मेरे को लगाना चाहिए। तो दूसरा ये पॉट है, ये भी सिंगोनियम ही लगे हुए हैं, इसमें कटिंग लगी हुई है, इसके साथ लगा देते हैं। ये तो मेरा कटिंग वाला पॉट हो गया है, इसके अंदर दो सिंगोनियम की कटिंग लगी है, एक वॉन्डरिंग जू की कटिंग लगी है और अब लगा रही हूँ मैं कोलियस की कटिंग। कैन यू इमेजिन, एक ही गमले में इतने सारे प्लांट्स, मैं तो सोच भी नहीं सकती थी। मैं नॉर्मली डर लगता है मुझे कि कहीं मेरे पौधे ख़राब ना हो जाएं, बट कोई नहीं यार, जब तक ट्राई नहीं करेंगे तब तक पता कैसे चलेगा। खैर ये था आज का मेरा व्लॉग। थोड़े बहुत काम करे हैं, गार्डन की हालत आप देख रहे हो थोड़ी सुधर रही है। आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अगली बार, बाय बाय।